आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। साधना जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये वीडियो एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो है और ये इसका जो टाइटल है LOLARK Mayukhaditya Mangala Gauri Keshav Aditya Yama Aditya Kashi Ke 12 आदित्य। तो मैं इसमें जो काशी के बारे में जो मेरी प्लेलिस्ट है आप देखेंगे उसमें बहुत सारे आपको वीडियो मिलेंगे। उसमें मैंने उस एंगल से जो वीडियोस हैं जो मैं चर्चा करी है कि साधना साधना के लिए कौन सी अच्छी स्थलियाँ हैं जहाँ पे साधकों को विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए, वो देखें और काशी का रहस्य क्या है वो भी जानने का प्रयास करें और क्यों उन साधना स्थलियाँ वो जो भी काशी में है उनको उनको जानने का प्रयास करके और फिर साधना भी वहाँ पे करने का प्रयास करना चाहिए। ये इन वीडियोस का विषय है जो कि इस चैनल में विशेष रूप से जो भी मेरे चैनल में वीडियोस हैं, ये उनका थीम यह है कि साधनात्मक जो जानकारी है उसका हमको थ्योरी पार्ट भी पता रहे, प्रैक्टिकल पार्ट भी पता रहे, क्योंकि बिना प्रैक्टिकल पार्ट पता हुए और हम केवल थ्योरी थ्योरी पे चलते चले जाएँ तो वो भी ठीक नहीं होता, तो बिल्कुल कहानी मात्र हो जाएगा और वो ठीक बात नहीं होती, क्योंकि जीवन में ज़्यादा समय रहता भी नहीं लोगों के पास में, और उसमें भी अगर हम साधना का भी समय जो भी थोड़ा बहुत है वो भी गंवा दिया रहे तो ये साध साधकों के लिए तो बिल्कुल उचित नहीं रहता है। तो इसलिए साधना के बारे में जानकारी और हम उन स्थानों को खोज में भी रहें और ऐसे स्थान अगर हमको मिलते हैं तो हमको क्या करना चाहिए वो हमको वहाँ पे जानकारी इकट्ठा करना चाहिए। यही आपको इस वीडियो में भी मिलेगा, क्योंकि सूर्य साधना के बारे में मैं स्थलियों के बारे में कुछ यहाँ पे चर्चा कर रहा हूँ। हालांकि सूर्य के आप देखेंगे प्लेस में जाइएगा तो वहाँ पे सूर्य के नाम से आपको जो प्लेस में वीडियोस मिलेंगे उसमें बहुत सारे मिलेंगे। क्योंकि सूर्य उपासना बड़ी इंपॉर्टेंट उपासना है और जो मैंने पंच देव उपासना रहस्य में चार सौ पचानवे नंबर का वीडियो उसमें बताया भी है, पंचभूत पृथ्वी जल अग्नि वायु आकाश पांच देवताओं के बारे में और पांच अथर्वशीर्षों के बारे में उसमें जानकारी दी है। तो दो सौ सैंतालीस नंबर का वीडियो सूर्य अथर्वशीर्ष के बारे में जरूर देखिएगा और एक सौ बानवे नंबर का वीडियो जरूर इम्पोर्टेंट है अग्नि सोम सूर्य के बारे में। इसमें बहुत ही बहुत ही दुर्लभ जानकारी मिलेगी कि ये इनके संबंध क्या हैं, अग्नि सोम सूर्य, तो और इनका शक्ति तत्व से क्या संबंध है, ये सब बातें उसमें मिलेंगी आपको। वन नाइन्टी टू, एक सौ बानवे नंबर का वीडियो देखने का प्रयास करें, क्योंकि अगर हमको शक्ति साधना करनी है, जो भी साधनाएं करनी है, हमको सूर्य साधना को हमको अपने जीवन में क्यों स्थान देना चाहिए, ये एक बात जब आप देखेंगे ये तीन सौ चार सौ पंचानवे नंबर का वीडियो फोर नाइन्टी फाइव पंचदेव उपासना रहस्य में बात समझ में आएगी और दो सौ सैंतालीस नंबर वाला सूर्य अथर्वशीर्ष वाले वीडियो में देखेंगे समझ में बात आएगी।
सूर्य अथर्वशीर्ष के क्या लाभ होते हैं, उसके फलश्रुति में आप मिल जाएंगे आपको, उसके क्या पाठ करने से लाभ होते हैं। तो वो इससे ही अपने आप में स्पष्ट हो जाएगा कि इनकी साधना कितनी मूल्यवान है और प्रत्येक साधक को कुछ न कुछ कोशिश करके इसकी इनकी साधना करनी चाहिए। अब उसमें अगर हमको काशी के बारे में जानकारी है तो काशी में कौन से इस प्रकार के हम कौन से स्थान ऐसे ढूंढें कि जहाँ पे हम सूर्य देवता की साधना करें, वो एक वीडियो इसी वीडियो का विषय है। लेकिन कोई भी जानकारी जो भी हो, हमेशा दो तीन बातें जरूर ध्यान रखना चाहिए। एक तो शास्त्रों वाली प्लेस जरूर देखिएगा, शास्त्र शास्त्रों के बारे में, शास्त्र क्या होते हैं, शास्त्रों के ऊपर में जो साधना है उन्हीं को हमको अटेम्प्ट करना चाहिए, नहीं तो वह भटकने खतरा होता है। और बाकी शास्त्र के बारे में और जो प्लेस में वीडियो मिलेंगे आपको, नहीं तो वीडियो नंबर सात देखिएगा, दिव्य ज्ञान शास्त्र की उत्पत्ति। और दूसरा दिव्य ज्ञान का सम्मान, ये अगर वीडियो में वीडियोज़ हैं उसमें प्लेस में देखिएगा, मेरे अनुभव भी हैं। अगर हमको दिव्य ज्ञान का सम्मान नहीं है तो हमको वो दिव्य ज्ञान मिलेगा भी नहीं। और हमने कहीं से भी इधर उधर से अगर ज्ञान अर्जित करने का प्रयास भी किया, जो कि अगर गलत ज्ञान हुआ और गलत तरीके से प्रयास किए गए, तो उसके अंदर में फिर वो क्या होता है, विद्या लॉक हो जाती है, बंद हो जाती है। हो सका तो आगे कुछ आने वाले कुछ वीडियोज़ में मैं इस पर विशेष चर्चा भी करूँगा कि छल कपट से इकट्ठा किया हुआ ज्ञान हो, कहीं से भी जो कि हम अधिकारी भी ना हो उसको भी हम ज्ञान अनधिकारी कहते हैं, चेष्टा करी जाए कि हम हम लायक भी नहीं है तब भी हम उसके पीछे लगे हुए हैं और उसको करने का प्रयास कर रहे हैं, तो हमको अर्थ का अनर्थ भी हो सकता है। ये सब बातें अग्नि पुराण से मैं कुछ चर्चाएं आप लोगों के सामने करूँगा कितनी अन्य वीडियो में आने वाले में। तो मतलब यह कि जो मैं आपको बता रहा हूँ ये बिल्कुल शास्त्रोक्त साधनाएं हैं और इनको जो है ये मानते हुए कि हमको जब भी अटेम्प्ट करना है तो कम से कम बहुत इज्जत के साथ में करना है, सम्मान के साथ में करना है। अगर हमें विद्या का सम्मान नहीं कर सकते तो फिर हमको विद्या प्राप्त भी नहीं होगी, और अगर कहीं से मिल भी जाए, हमने सोचा कि चलो और एक्सपेरिमेंट कर लें, और जैसे होता है गोलगप्पे खा लें, चाट पकौड़ी खा लें, फिर हम मज़ा नहीं आएगा, फिर दूसरी दुकान पर चले जाएंगे। अगर ये एटीट्यूड रखा तो फिर जो है वो विद्या बिल्कुल निष्फल हो जाती है और कम से कम मौके पे काम नहीं आती है। और देवी देवता जो होते हैं उसको लॉक कर देते हैं, उसको बंधन में डाल देते हैं, कीलन में डाल देते हैं, विद्या को भी लॉक कर देते हैं, उस व्यक्ति को भी लॉक कर देते हैं। ये बात मैंने अथर्ववेद संहिता से बहुत सारी चीज़ें वीडियो आप देखेंगे, बंधन कीलन वाले आपको प्लेलिस्ट में भी दिखेंगे, तो उनको देखना चाहिए। कर्म फल कर्मों के जो मतलब कोई कर्मों से बच नहीं सकता है। कोई सोचे कि मैं कोई मुंह से बोलूँगा भी नहीं, मन में भी कुछ भी कर लूँगा और तब भी जो है धोखा भी दे दूंगा और छल कपट भी कर लूँगा, तो फिर उसको फिर ये ये विद्या उसके काम आने वाली भी नहीं है, क्योंकि ये ब्रह्म विद्या की चीज़ें हैं। उल्टा यहाँ लॉक होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ये अगर कोई गलत काम भी करे और अच्छे काम साथ में जो है साधना भी करने का प्रयास करें तो फिर ब्रह्म राक्षस के श्रेणी में जाने की उसकी स्थिति बनती है। ब्रह्म राक्षस वाला वीडियो 291 वाला देख लीजिएगा। ये मैं इतनी बात इसलिए कह रहा हूँ, क्योंकि अगर ये बात नहीं बताई तो मैं बात बताने जा रहा हूँ काशी। काशी के बारे में क्या मेरे वीडियो हैं, आप देखिएगा जब तो समझ में आ जाएगी कैसा स्थान है वो, क्यों उसको दिव्यता की श्रेणी में माना जाता है। और वहाँ पे भी मैं सूर्य, जो सूर्य भगवान है, उनके जो बारह आदित्य हैं, उनके स्थानों के बारे में चर्चा कर रहा हूँ। यानी मैं बिल्कुल बिल्कुल पिन पॉइंटेड बता रहा हूँ ये काशी में इन स्थानों पे सूर्य साधना करने से क्या लाभ है। अब वहाँ पे कोई बिल्कुल एक्सपेरिमेंट करने के तरीके से जाए और तो फिर समझ लिए कि उसको नहीं जाना चाहिए, ज़्यादा अच्छा रहे। उसके बजाय है कि अपने चुपचाप जो काम करे करे अपना, लेकिन इस तरीके की साधनाओं को, इन स्थानों का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। ये एक मतलब साधकों के लिए जो कि वीडियोज़ हैं ये उनका साधकों के लिए हैं, इसलिए इतना उनको अपने आप में बहुत सतर्क रहना चाहिए। ये ध्यान रखें, आध्यात्मिक जीवन जो होता है उसमें कोई भी बेसिकली इसको कहना चाहिए कि उसमें पासिंग मार्क्स हंड्रेड परसेंट होते हैं, यानी सौ में सौ नंबर चाहिए, उसमें निन्यानवे भी आदमी फेल हो जाता है। इतना इतना कठोर इसके अंदर के नियम होते हैं। अब इसको बहुत लाइटली ले लेना अगर जो है तो ये फिर अपने अपनी सोच के निर्भर है, फिर उसी हिसाब से सफलताएं मिलती हैं और उसी हिसाब से असफलताएं भी मिलती हैं। तो इसलिए मैंने बताया कि आज का समय इस प्रकार का नहीं है कि यहाँ पे छोटी छोटी साधनाएं करी जाएँ या कहना चाहिए कि छोटे छोटे एक्सपेरिमेंट करें, टोना टोटके करे जाएँ। यहाँ पे विशेष रूप से हमको बहुत ही सटीक साधना है, वो भी शास्त्रोक्त साधना करने की ज़रूरी है, और हमको स्थान पता चल जाए तो और अच्छा होता है। अब ये क्यों सारा चीज़ें बता रहा हूँ, इसके पीछे बैकग्राउंड में फिर समय की बात आ जाएगी। समय जानने के लिए आप कलीबादा वाला वीडियो देखिएगा, दो सौ सत्ताईस नंबर वाला वीडियो, असुर असुर वाले प्लेस देखिएगा, एक सौ पचानवे नंबर का वीडियो देखिएगा राक्षसों द्वारा भक्षण, और तीन सौ छः, तीन सौ आठ और तीन सौ सत्ताईस नंबर वाले वीडियो अपूर्ण गुरु वाले देखिएगा, और टोना टुटके और काला जादू और ये आ, काली शक्ति, इनके वीडियोस भी आप प्लेस में मिल जाएंगे आपको, इनसे दूर रहना चाहिए। अगर इन सबों में भी जा रहे हैं और फिर आप इस बात सोच रहे हैं कि हम सूर्य साधना भी कर लें, तो ये दोनों बड़े विरोधाभास की स्थितियाँ हो जाएंगी इसमें। ये आप गीता वाले भगवत गीता में कुछ के बारे में मैंने उसमें भी उसके में भी कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो मैंने वीडियोस बनाए हुए हैं, उनमें देखिएगा, उसमें भी आप बात को समझ में आएगी सात्विक साधना, राजसिक साधना, तामसिक साधना है, वो उसके अंदर में जो भगवत गीता में बताई गई सारी चीज़ें वो मैंने उसमें बताई हैं। तो उसके अनुसार में सेलेक्ट करना चाहिए। अगर हम तामसिक साधनाएं करेंगे और हम साथ में सोचेंगे हम सात्विक साधनाएं भी करें तो दोनों में फिर सफलता नहीं मिलने वाली। यानी कि समझ लें कि अगर हमको शुरुआत से निश्चित कर लेना चाहिए कि हमको क्या साधनाएं करनी है। पंचदेव अथर्वशीर्ष जो जो वीडियोज़ हैं, यानी जो पांच देवता हैं, गणपति, नारायण यानी विष्णु जी, देवी और सूर्य और शिव देव, शिव भगवान जो है, इनकी ये पांच देवता हैं, इनकी मुख्य साधना है। इनसे रिलेटेड जो भी साधना हो सकती है अगर उनको कभी कभी करा जाए तो ठीक है, लेकिन ये मूल देवता है, इनकी साधनाएं करनी जरूरी है। या फोर नाइन्टी फाइव नंबर वाला वीडियो भी देखेंगे तो समझ में बात आएगी। अब उस इस कॉन्टेक्स्ट में इसको इतनी बात को समझते हुए तब हमको ये बात को समझना है। और यहाँ पे कोई एक्सपेरिमेंट करने का प्रयास ना करें, जो भी बहुत सीरियस साधक हों, बेसिकली वीडियोस बहुत सीरियस साधकों के लिए ही हैं, जो कि चाहते हैं कि नहीं हम अपनी साधना की चीज़ों को, बारीकियों को समझें भी और साथ में उनको इस तरीके से करें कि हमको गलती या त्रुटि ना हो। यही इस वीडियोस के विषय भी है, इस चैनल का विशेषता भी यही है कि यहाँ पे इधर उधर कहीं जाने की बात नहीं बताऊँगा मैं। यहाँ जो भी सारी चीज़ें शास्त्रोक्त हैं उनको करते रहना चाहिए और तभी बढ़ना चाहिए। और हमको थ्योरी पार्ट भी स्ट्रांग रखना और अब प्रैक्टिकल पार्ट भी स्ट्रांग रखना है और हमको समग्र दृष्टि रखनी है, यानी हमको वेदों का भी ध्यान रखना है, हमको तंत्र का भी ध्यान रखना है और सारी साधनाओं में भी क्या क्या चीज़ें आप टॉपिक देखेंगे जब प्लेलिस्ट में, उन सारी चीज़ों का ध्यान रखना है। उसमें से भले ही हम एक सेलेक्ट कर लें कि हमको साधना करनी है, लेकिन सब इंटीग्रेटेड होती हैं और कहीं ना कहीं एक दूसरे को प्रभावित करती हैं और हमें जब पता रहता है तो हम भ्रमित नहीं होते, कम से कम कन्फ्लिक्ट की बात ना, भावना मन में नहीं रहती, यानी द्वंद्व की भावना नहीं रहती। द्वंद्व का ही समाप्ति तो साधना का लक्ष्य होता है फाइनली। द्वंद्वातीत वाला वीडियो देखिएगा तो तीन नेत्र प्रकाश अखंड मंडलाकार अंधेरे से प्रकाश की ओर तीन सौ बानवे नंबर का वीडियो। तो ये साधना जो आपको बता रहा हूँ, ये स्थान बता रहा हूँ जो आपको, इनके बारे में जानकारी इकट्ठा करके करके हमको वहाँ पे यदि हम जाते हैं और हमको ऐसा अवसर मिलता है तो हमको इस प्रकार की क्या साधनाएं करनी है, ये सब चर्चा इस, इसी वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो काशी के जो आपको बारह आदित्य हैं उनके बारे में जानकारी दे रहा हूँ। ये इसमें जो एक पहला आदित्य के बारे में जो जानकारी दूंगा, यानी जो भगवान सूर्य के जो स्थली है उसके बारे में जानकारी, वो लोलार्क उसका नाम है, लोलार्क। तो वहाँ पे क्या हुआ था, भगवान शिव का जब आदेश के के कारण जो है, जब भगवान जो सूर्य देवता है वहाँ पे पहुँचे और वहाँ उन्होंने जो है वहाँ पे निवास किया, साधना इत्यादि करी। फिर बाद में उनका मन इतना रम गया वो काशी में कि वहाँ वो काशी में उनका वापस जाने का मन नहीं हुआ। उसको कहते हैं उनका मन लोल कर गया, यानी कि मन उनका जो है वो बहुत ज़्यादा वहाँ से कहना चाहिए उन उसमें लग गया कि वो जो है मैं अब काशी से छोड़ कर नहीं जाऊँगा, इसलिए उस स्थान का नाम लोलार लोलार्क हुआ वो। और ये स्थान जो है गंगा जो असी संगम तट के निकट में भदैनी जो स्थान है वहाँ पे है ये। इनकी साधना के बारे में तो बहुत प्रसिद्धि है और ये कहना चाहिए बारह आदित्य में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध हैं जो कि काशी में, और जो प्रत्येक काशी निवासी तो कम से कम वहाँ पे जाते ही जाते हैं। और इसमें ये हुआ है कि ये यहाँ पे एक लोलार्क कुंड है, ये इसको सूर्य कुंड कहा जाता है। और यहाँ पे भाद्रपद शुक्ल पक्ष की षष्ठी, इसको लोलार्क छठ कहते हैं। यहाँ पे एक बहुत विशेष दिन होता है, यहाँ पे काफ़ी भीड़ रहती है और लोग बहुत जाते हैं दर्शन करने, पूजन करने। और यहाँ पे लोला लोलार्केश्वर महादेव हैं, जहाँ सूर्य देवता ने तपस्या की थी और शिवलिंग की स्थापना की थी। इनका महत्व यह है कि इस स्थान का कि यहाँ पे चर्म रोगों की समाप्ति होती है और संतान प्राप्ति के अवसर बनते हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे जो दर्शन पूजन इत्यादि करते हैं उनके लिए है ये, वो उसका ये बड़ी मान्यता है यहाँ पे कि ये इस विशेष रूप से इनकी कि संतान प्राप्ति के लिए और चर्म रोगों की समाप्ति के लिए ये विशेष मान्यता है इस स्थान की। बाकी ये जो है, इसका जो वर्णन है वो आपको स्कंद पुराण में भी इनका मिल जाएगा, लोलार्क स्थान के बारे में भी। सूर्य जो देवता है, ये अगर आप सूर्य अथर्वशीर्ष देखेंगे और उनका पाठ करेंगे, उसके फलश्रुति में भी देखिएगा तो बड़े बड़े पापों का नाश करने के लिए, विभिन्न प्रकार की व्याधियों के लिए मेरे वीडियो बने भी हुए, आप सूर्य वाले प्लेस में जाके वीडियो देखेंगे तो समझ में बात आएगी। तो वो जो है बेसिकली हृदय रोग, नेत्र रोग, चर्म रोग, इस तरीके के रोग और बहुत दरिद्रता हो, उस सबों के लिए सूर्य देवता की साधना इत्यादि होती है। अब दूसरे आदित्य जो हैं वो काशी के उत्तरार्क हैं, उनका नाम उत्तरार्क है और ये बकरिया कुंड के पास में है ये और ये अलाईपुरा के समीप है। तीसरे जो आदित्य हैं उनका नाम सांबादित्य है और ये इनका मंदिर जो है सूर्यकुंड मोहल्ले में कुंड के तट पर है। और चौथे आदित्य जो है वो द्रौपदादित्य हैं और और पांचवें जो आदित्य हैं ये मयूखादित्य हैं। मयूखादित्य जो है ये बहुत ही प्रसिद्ध जो एक मंगला गौरी मंदिर है और ये जो है पंचगंगा घाट पे मंगला गौरी मंदिर है वहाँ पे वहाँ पे इनका स्थान है ये। और ये यहाँ पे क्या हुआ था कि प्राचीन काल में जो पंचगंगा के निकट में यहाँ पे जो सूर्य देवता ने जो भगवान शिव और माता की जो है उनकी तपस्या करी थी यहाँ पे। तो यहाँ पे पंचगंगा घाट में शिवलिंग और देवी की स्थापना करके उन्होंने सूर्य देवता ने बहुत तप किया था। जो देवी है वो उनका नाम मंगला गौरी के नाम से प्रसिद्ध है। और जब तपस्या हुआ तो भगवान शिव ने प्रसन्न होकर जो है उनसे कहा कि तुम्हारी तपस्या करते हुए जो तुम्हारी किरणें हैं, किरणों को मयूख कहते हैं, उससे जो है तुम्हारी तपस्या करते समय तुम्हारे मयूख किरणें ही दृष्टिगोचर हो हो रही थी, शरीर नहीं, इसलिए तुम्हारा नाम मयूखादित्य होगा। यानी जब वो साधना कर रहे थे इतना तेज उनके अंदर में आ रहा था कि वो शरीर नहीं, उसे लग रहा था कि वो किरणों का पुंज हो। किरणें जो है उसको मयूख कहते हैं, इसलिए इनका नाम मयूखादित्य कहते हैं। और इनकी पूजन करने से कोई व्याधि इत्यादि जो होती है उसकी समाप्ति की संभावनाएं बनती हैं। और इनके रविवार के दिन इनका दर्शन करने से दरिद्रता का विनाश होता है। इनका वर्णन भी स्कंद पुराण काशी खंड में मिलेगा ये। और इसका मुख्य रूप से प्रसिद्धि इसलिए भी है काशी में कि ये जो अविवाहित कन्या जो हैं उनको योग्य वर की प्राप्ति इनके दर्शन से इत्यादि से होती है मंगला गौरी के। और मंगला गौरी के दर्शन से मंगल दोष का निवारण होता है, संतान प्राप्ति की संभावनाएं होती हैं। और इनका दर्शन जो होता है मंगला गौरी का, मंगलवार को विशेष महत्व होता है। तो मंगला गौरी मंदिर में ही जो मयूखादित्य हैं वो यहाँ पे विराजमान है। इसके बाद जो छठा जो आदित्य हैं वहाँ पे काशी में, खखोल का आदित्य उनका नाम है। और ये जो है ये इस तरीके की जो इनका नाम इनका जो स्थान है ये पाटन दरवाज़ा मोहल्ले में कामेश्वर मंदिर के द्वार पे है ये। और इसके बाद जो सातवें आदित्य है उनका नाम अरुणादित्य है। अरुणादित्य जो है वो पाटन दरवाज़ा मोहल्ले में त्रिलोचन मंदिर में स्थित है। और इनके दर्शन से ये माना जाता है कि उनको शोक जनित यानी शोक होता है, जैसे कहते हैं रोग, शोक और दरिद्रता, ये बड़े परेशान करने वाले या कष्ट होते हैं। तो शोक शोक मतलब किसी से विलगाव हो जाना, किसी की मृत्यु हो जाना, किसी भी तरीके से, तो वो शोक वाली स्थिति का निराकरण के लिए इनका अरुणादित्य का दर्शन करने का एक विधान है और ये इनके बारे में फेमस भी है ये। इसके बाद वृद्धादित्य हैं, ये विशालाक्षी देवी के दक्षिण और मीर घाट पर इनका स्थान है। और इनके से जो कि नाम इनका वृद्धादित्य है, इनके लिए अर्जन पूजन से जो बुढ़ापा होता है उसमें आ, कहना चाहिए जो कठिन स्थितियाँ पैदा होती हैं उसके वो दूर होती हैं और दरिद्रता और विभिन्न अलग प्रकार के नाना प्रकार के जो रोग होते हैं उनसे भी मुक्ति के भी मार्ग बनते हैं। इसके अलावा केशवादित्य है, ये अगले जो आदित्य हैं ये काशी में। यहाँ पे क्या हुआ था कि भगवान विष्णु के मुख से जो है जो है शिव जी का जो है बारे में जानकारी जब वर्णन कर रहे थे सूर्य देवता को भगवान विष्णु, तो उन्होंने वो बता देने के बाद में सूर्य देवता से कहा कि तुम जो हो यहाँ पे अपने तेज को बढ़ाने वाली लक्ष्मी को प्राप्त करने के लिए शिवलिंग की यहाँ पे पूजा करो। तो ये सुनकर, उपदेश सुनकर जो है भगवान सूर्य ने वहाँ पे शिवलिंग बनाकर उसका पूजन करना प्रारंभ किया। तभी से यहाँ पे सूर्य आदि केशव को अपना गुरु मानकर आदि केशव के उत्तर में वो उनकी स्थिति बनी, वो केशवादित्य। ये आदि केशव स्थान एक जगह है, आप मेरे वीडियो देखेंगे उसमें काशी के बारे में उसमें आपको मिलेगा। तो आदि केशव एक स्थान है वहाँ पे गंगा के तट पे। वो अगर आप प्रारंभ करें वरुणा की तरफ से तो आपको ये घाट मिलेंगे, काशी आदि केशव घाट मिलेगा वहाँ पे। तो वहाँ पे केशवादित्य की स्थिति को समझना चाहिए। और इसके अलावा जो है कि जो भी है, इसके बाद विमलादित्य के नाम के जो आदित्य हैं, और ये जो है हरिकेश वन जंगमवाड़ी में हरिकेश्वर के निकट है इनकी स्थिति। और इनका भी दर्शन पूजन से व्याधियां को दूर करना और समस्त पापों का विनाश होता है, ऐसा मान्यता है। और इसके बाद गंगादित्य हैं, ये गंगादित्य वाराणसी में जो है ये ललिता घाट पर स्थिति है इनकी। और बारहवें आदित्य जो है वो यम आदित्य हैं और ये संकटा घाट पर इनकी स्थिति है। और ये इसको इनका दर्शन से ये कहा जाता है कि यमराज ने यहाँ यम तीर्थ में कठोर तपस्या कर कर और ये यमेश्वर और यमादित्य की स्थापना करी थी। यहाँ पर अगर कोई इसको यम तीर्थ भी कहते हैं, यहाँ पे श्राद्ध कर यमेश्वर की पूजा करके और यमादित्य को उनकी पूजन करके जो व्यक्ति के करता है साधना, या वो अपने पितृ ऋण से मुक्ति प्राप्त कर सकता है। ये विशेष रूप से जाना चाहिए। बारह आदित्य जितने भी हैं, बारह आदित्यों के जो भी मैंने आपको वर्णन किया है यहाँ पे, इन बारह आदित्यों का जो दर्शन पूजन जरूर करने का प्रयास करना चाहिए। विशेष रूप से जो भी मैंने बताया, LOLARK माँ, LOLARK स्थान पे जाना चाहिए। मयूखादित्य स्थान की मैंने चर्चा करी और जो कि मंगला गौरी मंदिर में स्थिति है उनकी, केशव आदित्य की चर्चा करी, यम आदित्य की चर्चा करी। तो बारह आदित्य में से मुख्य रूप से इनकी मैंने चर्चा करी। इसका मतलब ये नहीं कि जो कि मैंने अन्य आदित्य जो है उनके दर्शन नहीं करने चाहिए, उनके स्थान मैंने बता दिए। अब जो कि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है इसलिए मैंने इसको इतने आदित्य पे ही केंद्रित रखा। आगे कभी मौका मिलेगा तो बाकी आदित्य के भी जो उनके वर्णन इत्यादि और करने का प्रयास करूँगा। लेकिन यहाँ पे साधना क्या करनी है, तो इस साधना में सबसे सर्वश्रेष्ठ साधना जो रहती है सूर्य साधना में, वो रहती है सूर्य अथर्वशीर्ष का पाठ। ये दो सौ सैंतालीस नंबर का वीडियो आप देखिएगा। ये अथर्वशीर्ष के संग्रह में आपको गीता प्रेस गोरखपुर में पुस्तक मिलेगी आपको, और छोटी सी, उसमें ज़्यादा महंगी भी नहीं है, दस पंद्रह रुपए की पुस्तक है। और आप उसको देखें तो उसको हमेशा अपने साथ में भी रखना चाहिए। उसमें जो पांचों अथर्वशीर्षों के आपको मिलेंगे, उसमें जो टेक्स्ट मिल जाएगा, रखना चाहिए। तो कहीं भी अगर किसी स्थान पे भी जाओ, मंदिर में जाओ, कहीं भी जाओ, तो जो भी जिस देवी देवता के वो हैं और इन पांच देवी देवताओं के जो मंदिर हैं उनमें विशेष रूप से उन अथर्वशीर्ष का पाठ करते रहना चाहिए। और नित्य अथर्वशीर्ष के पाठ करने से भी बहुत लाभ होता है। और विशेष रूप से सूर्य अथर्वशीर्ष के पाठ को बहुत ही इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। क्यों और बीमारियों के लिए क्या है वो सब बातें आप जब प्लेलिस्ट में जाएंगे, सूर्य के नाम से जो वीडियोज़ मेरे पड़े हुए हैं जिनमें सूर्य देवता के बारे में जानकारी है, विभिन्न प्रकार की व्याधियों से समाप्ति के लिए उनका किस प्रकार से सूर्य देवता की आराधना होती है, ये भी मैंने उसमें जानकारी दी है। और जब वाराणसी में जाने का मौका मिले, काशी में जाने का मौका मिले, तो इन आदित्यों के दर्शन करने चाहिए। और जो विशेष नाम मैंने आपको इस वीडियो में बताया उन आदित्यों के दर्शन करके वहाँ पे साधना पूजन करने का प्रयास करना चाहिए। विशेष रूप से सूर्य अथर्वशीर्ष का पाठ करना चाहिए। जो वीडियो नंबर दो सौ सैंतालीस नंबर जरूर देखें सूर्य अथर्वशीर्ष के लिए। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।